दुनिया की तमाम ताजा तरीन खबरें जानने के लिए aawazindianews को सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं।
सन्मुख बालाजी धाम देवगांव स्वर्ण द्वारपाल की स्थापना हरिओम इच्छाधारी महाराज की कृपा से हुई। बसावतिया फतेह श्री श्री बालाजी धाम देवगांव स्थित सोने की द्वारपाल की मूर्तियों का हुई विधित्व स्थापित विद्वान पंडितों द्वारा विधि विधान से पूर्ण आहुतियां एवं पूजन अर्चना पंडितों द्वारा संस्कृत के शुद्ध श्लोकों द्वारा भगवान द्वारपाल बालाजी के सिंहासन पर दोनों तरफ सोने और हीरा जड़ित मूर्तियों का स्थापन हुआ। द्वारपाल की मूर्तियां बेहद ही सुंदर और आकर्षक थी। भाजपा नेता महेश बसावतिया ने बताया, मंदिर प्रांगण में मूर्ति स्थापना के मुख्य रूप से अंकित अग्रवाल बजावा व उनकी धर्मपत्नी अनीता बजावा ने भाग लिया। इस अवसर पर ओम इच्छाधारी महाराज ने अपनी वाणी से अमृत वर्षा की। महाराज ने कहा कि श्री कृष्ण ने अर्जुन से कहा कि जो पुरुष यज्ञ यानी आत्मा ज्ञान से अज्ञानी है, धर्म नहीं जानता, उपदेशों का पालन नहीं करता, वह बहुत ही जल्द नष्ट हो जाता है। अज्ञानी व्यक्ति कभी भी सफल और शांति प्राप्त नहीं कर सकता। अज्ञानता के कारण ही दुखों में वृद्धि होती रहती है। हमेशा अज्ञान को दूर करने के प्रयास करते रहना चाहिए। ज्ञान प्राप्त करते रहने से कल्याण हो जाता है, पाप नष्ट हो जाता है। जो व्यक्ति उपदेश देने वाले ज्ञानी लोगों के प्रति हीन भावना रखता है, वो भी नष्ट हो जाता है। भगवान के प्रति श्रद्धा नहीं रखता, वह इंसान बहुत ही जल्दी नष्ट हो जाता है। भगवान श्री कृष्ण की गीता के उपदेश में अर्जुन को बताए गए ज्ञान की बातें जो सबके लिए उपयोगी है, तीन दुर्गुणों में से एक भी किसी में हो तो उसका विनाश जल्द ही हो जाता है।